बाइक पर तीन लोग बैठे हैं जिसमें एक आदमी और दो महिलाए हैं तीनों के सिकाम से बाहर निकले हैं तब ही हुरदंग करने वाले कुछ लड़कों का एक जुन्ड उने रास्ते में मिलता है और ये लड़के उनका रास्ता ब्लॉक कर देते हैं तीनों को जबरदस्ती रंग लगाते हैं पहिलाओं के साथ बत्तमीजी करते हैं उनके मना करने के बावजूद भी उनको रंग लगाते हैं और धारमेक नारे लगाते हैं ये घटना विजनौर के धामपुर इलाके की है घटना पर पुलिस ने क्या एक्शन लिया और पीडित 24 मार्च की सुबह से ही ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है मामले पर पुलिस का एक्शन भी सामने आया है वायरल वीडियो और CCTV पोटेज के आधार पर जबरदस्ती रंग डालने और परिवार से अवधरता करने वाले चार लोगों को गरफतार कर लिया गया है साथ ही पीडित परिवार की तहरीर के आधार पर उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है आपको बता दे कि गरफतार हुए चार लोगों में से एक का नाम अनिरुध और पानु हैं और बाकी के तीन लड़के नाबालिक हैं मामले में स्पी नीरज कुमार जादाउन का बयान भी साम्वे आया है सुनियो उन्होंने क्या कुछ कहा पात करें उसे तहरी प्राप कर अभी उदर्ज करें तो अपने परस्नों सपर्विजन में समझद विचनात्मा कारवाई संबन कराएं विजवार पुलिस अभी से नरोत करती है कि हुली एक प्रवधित दिवहार है पुलिस ने पीड़ित परिवार का भी पता लगाया है वीडियो में बाइक चला रहे व्यक्ति का नाम दिलशाद है दिलशाद ने बताया कि वो दबा खरीडने के लिए अपनी पत्मी और मा के साथ निकला था तब उन्हें लड़कों ने घेर लिया और रंग लगाना शुरू कर दिया दिलशाद ने और क्या कुछ बताया आप भी सुनिए आपके चांकारी के लिए बता दी कि दो साल पहले भी धामपुर का एक ऐसा ही वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें दो महिलाएं पैदल जा रही थी तभी उनके उपर पहले तो गपारे फेके गए और फिर इसी तरह जबरन रंग डाला गया उसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हुआ था इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है वो हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा आपके लिए तमाम जानकरी जुटाए हमारे साथी विभाबरी नहीं मेरा नाम है विकास वर्मा देखते रही दिल्ला लिंटॉप शुक्रिया